ओम शांति 6 नवंबर 2024 बाबा के महावाक्या मेठी बच्चे बाबा की द्रिष्टी हद और बेहद से भी पार जाती है तुम्हें भी हद सत्युग बेहद कल्युग से पार जाना है प्रश्न ओंच ते ओंच ज्यान रत्नों की धारना किन बच्चों को अच्छी होती है उत्तर जिनका बुद्धी योग एक बाब के साथ है पवित्र बने हैं उन्हें इन रत्नों की धारना अच्छी होगी इस ज्यान के लिए शुध बर्तन चाहिए उल्टे सुल्टे संकल भी बंद हो जाने चाहिए बाब के साथ योग लगाते लगाते वर्तन सोना बने तब रतन तहर सके ओम शांती धारना के लिए मुख्यसार पहला बुद्धी में ज्यान रत्नों को धारन कर दान करना है हद बेहद से पार ऐसी स्थिती में रहना है जो कभी भी उल्टा सुल्टा संकल्प वविकल्प न आए हम आत्मा भाई भाई है यही स्मृती रहे दूसरा माया के तूफानों से बचने के लिए मुख में बाप की याद का मुलहरा डाल लेना है सब कुछ सहन करना है चुई मुई नहीं बनना है माया से हार नहीं खानी है वर्तान उनका एक बाप ही संसार है, एक बाप द्वारा ही सर्व संभंदों के रसका अनुभव होता है। उनके लिए सर्व प्राप्तियों का आधार एक बाप है नकी वैभव वा साधन। इसलिए बे सहज आकर्शन मुख्त हो जाती है। स्लोगन प्रकृति को पावन बनाना है तो संपूर्ण लगाव मुक्त बनों। ओम शंति। आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा। सुख सागर में गहरे उतर जाओं। सुख सागर में गहरे उतर जाओं। हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे। इन लहरों को दामन में भर जाओं। आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा। स्नेожал़ा डuirßer शंति। सागर